साथियों को मेरा नमस्कार। आप लोग जो है Mahadev classes में हैं तो इसमें जो है आप यहाँ पर सर्च करके जो है बाकी जो कलाकार हैं उनकी वीडियो भी देख सकते हैं। तो आज का मेरा विषय है नीरज मजूमदार। तो नीरज मजूमदार के के बारे में मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। इससे पहले मैं बहुत सारे कलाकारों के विषय में करा चुकी हूँ। <coughs> तो आप वहाँ से जाके जो है प्लेलिस्ट में <coughs> तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन बनेगा कि नीरज मजूमदार, तो इनका जन्म जो था 1916 से और मृत्यु जो थी ये उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। तो नीरज मजूमदार का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? तो ये जो नीरज मजूमदार है इनका जन्म हुआ था 11 मई 1916 को कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? 1916 में कलकत्ता में हुआ था। प्रसिद्ध बंगाली उपन्यास कमल कुमार मजूमदार के छोटे भाई थे। कौन थे उनके? तो उनके छोटे भाई जो थे नीरज मजूमदार थे। या ये भी पूछा जा सकता है कि किस कलाकार के भाई जो है उपन्यासकार हैं, तो आपका आंसर होगा नीरज मजूमदार। ठीक है, या ये पूछा जा सकता है कि नीरज मजूमदार के भाई का क्या नाम है, इन तो क्या आंसर होगा? कमल कुमार मजूमदार। तो यहाँ से तीन चार क्वेश्चन आपके इस तरह से पूछे जा सकते हैं। या ये भी पूछा जा सकता है कि कमल कुमार मजूमदार क्या है, उपन्यासकार हैं, चित्रकार हैं, ये क्या है? तो आपका आंसर होगा उपन्यासकार। आगे है नीरज मधु मजूमदार की छोटी बहन सानू लहरी की प्रसिद्धि किस रूप में है? तो वो है चित्रकार व कला शिक्षिका, यानी वो चित्रकार भी हैं और कला की अध्यापिका भी हैं। कौन? सानू लहरी। या सानू लहरी किसकी बहन है? तो आपका आंसर होगा नीरज मजूमदार। या ये भी पूछा जा सकता है कि सानू लहरी के भाई का क्या नाम है, तो उसमें या तो दोनों का नाम दिया होगा या एक का, तो वो भी क्वेश्चन कमल कुमार नीरज मजूमदार, तो आपका आंसर होगा ये भी दोनों या जो भी दिया होगा, या एक का नाम दिया होगा तो पूछा जाएगा कि इनके भाई कौन है, तो वो वहाँ पर वो आंसर देना होगा, या तो कमल कुमार होगा या नीरज मजूमदार होगा। भारत की सर्वप्रथम प्रमुख महिला पब्लिक आर्टिस्ट थी, तो कौन थी? वो थी सानू लहरी। विश्व की सबसे ऊंची सार्वजनिक कला, यानी विश्व की सबसे ऊंची सार्वजनिक कला पब्लिक आर्ट का उदाहरण है, तो इसका जो उदाहरण है the spear of the Dublin. क्या है? The spear of the Dublin या मॉन्यूमेंट ऑफ लाइट। क्या है? Monument of light. किसने अपने चित्रों में देवनागरी लिपि का प्रयोग किया है? तो किसने किया है? नीरज मजूमदार ने। किस कला का, किस कलाकार ने आकृतियों के साथ चिन्हों व अक्षरों को अपने चित्रों में संयोजित किया है? तो किसने किया है? नीरज मजूमदार ने। तो इसी के साथ आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है और आप सभी से अनुरोध है कि प्लीज़ क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।